अगले 7 दिन के लिए एक ऐसा रास्ता दिखाऊंगा जो मुश्किल होगा, कठिनाइयां होंगी उसके अंदर, प्रॉब्लम्स आएंगी। अगर इन 7 दिन तूने जो मैं बोल रहा हूं वो कर लिया तो शायद तू बहुत कुछ बड़ा कर लेगा। हाँ भाई क्या कर रहे हो? हाँ भाई तुमसे ही बात कर रहा हूँ यार। कब तक ये सब करते रहोगे? कब तक हर रोज ये YouTube shorts, Insta reel पे अपना समय खराब करते रहोगे? कब तक? जब ये साल स्टार्ट हुआ था 2023 का, तो तुमने एक सपना देखा था, एक ड्रीम देखा था, एक मकसद था तुम्हारे पास। यार इस साल तो भैया एक गोल है, एक एग्जाम है, उसको क्रैक करना है। इस साल तो भैया इस एग्जाम को फोड़ना है। Motivation था भैया इस साल तो 95 लेकर आनी है, अपने पेरेंट्स को प्राउड वाली फीलिंग दिखानी है, अपने रिश्तेदारों को चुप करवाना है भैया। Motivation था। क्या हुआ उस Motivation? खत्म हो गया। क्या औकात है तुम्हारी आज के समय पर? क्या औकात है? इस शब्द का यूज ले रहा हूं मैं, औकात। क्या है तुम्हारी औकात? आज मुझे ये बताओ, क्या उखाड़ा है तुमने जिंदगी में? कुछ नहीं उखाड़ा। देखो आज की वीडियो में शायद मैं थोड़ा सा रूड हो जाऊंगा, बट मैं आज तुम्हें रियलिटी बताने वाला हूं। क्या उखाड़ा है? ये ज्यादा कुछ तो नहीं उखाड़ा। फिर कुछ करना है जिंदगी में, कुछ बड़ा करना है? हाँ भैया करना तो है, पढ़ना भी पड़ेगा। फिर क्यों नहीं पढ़ रहे हो भैया? क्योंकि बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस हो गए हैं। क्या distractions? YouTube short, Insta reel, Free Fire, PUBG, दोस्तों के साथ बाहर जाकर क्रिकेट खेल लेते हैं, ये कर लेते हैं, वो कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि उनमें मजा आता है। अरे भैया पढ़ाई करने बैठते हैं तो मजा नहीं आता, लर्निंग तो बहुत बोरिंग है, मजा नहीं आ पाता। देख मेरे दोस्त, एक स्टोरी इमेजिन करवाता हूं तुझे। इमेजिन कर, कल तेरी मृत्यु हो जाती है, कल तेरी मृत्यु हो जाती है, उसके बाद क्या होगा? इमेजिन कर, सब आएंगे, रिलेटिव्स आएंगे, रिश्तेदार आएंगे, सब शोक मनाएंगे, तुम्हारे घर पे आएंगे, तुम्हारे पेरेंट्स बहुत उदास होंगे, तुम्हारे रिश्तेदार सब उदास होंगे। धीरे धीरे सब तुम्हें भूलने लगेंगे, भूलने लगेंगे। 1 महीना निकलेगा, 2 महीना निकलेगा, 3 महीना निकलेगा, रिश्तेदार तुम्हें भूलने लगेंगे। फिर तुम कुछ ओकेशंस में याद आने लगोगे, जैसे तुम्हारे बर्थडे पे, जैसे कई। बट तुम्हारे जो घर वाले हैं, जो तुम्हारे पेरेंट्स हैं, वो हमेशा दुखी रहा करेंगे, क्योंकि वो तुमसे प्यार करते हैं। उस समय पर पता है तुम्हें कैसा फील होगा? उस समय पर तुम्हें अपने पेरेंट्स को देख के पता है कैसा फील होगा? तुम्हें ऐसा लगेगा, यार काश, यार काश मैं वो जो सपना देखा था उसको पूरा कर, यार मैं अपने पेरेंट्स की आंखों में वो प्राउड वाली फीलिंग देखना चाहता था या देखना चाहती थी, और वो मेरा सपना पूरा नहीं हुआ, वो उनका सपना पूरा नहीं हो पाया। काश मैं अपने पेरेंट्स को एक बड़ा सा घर गिफ्ट करना चाहता था यार, वो नहीं हो पाया। काश एक अपने पेरेंट्स को बड़ी सी गाड़ी गिफ्ट करना चाहता था, वो नहीं हो पाया।
काश वाली फीलिंग होती है। ये स्टोरी मैं पता है तुम्हें क्यों बता रहा हूँ? ये स्टोरी मैं तुम्हें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यार आज के समय पर तुम्हें डिस्ट्रैक्शंस इतनी बड़ी लगती हैं, तुम्हें लगता है कि यार यही तो मजा है, भैया पढ़ लिख कर क्या होगा, अरे पढ़ लेंगे कल, भैया कल कर लेंगे, क्या दिक्कत है। बट कल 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 करते करते मेरे दोस्त रिग्रेट बन जाएगा और एक दिन तुम्हारी यही स्थिति हो जाएगी। फिर तुम बोलोगे यार काश उस दिन पढ़ लेते यार, काश यार उस समय पर ये कर लेते, काश। और मैं सच्चाई बता रहा हूं, ये जो काश वाला पिटारा है ना, ये जो रिग्रेट का पिटारा है ना, ये बहुत ज्यादा पेनफुल होता है, दर्द देगा ये सीने में, बहुत बड़ा दर्द देगा ये। तो कुछ करना चाहते हो ना, औकात अपनी बनाना चाहते हो ना, तो हमें इन चीजों से बाहर आना पड़ेगा। बट भैया बोलना आसान है, करना मुश्किल है। मैं समझता हूँ तेरी बात दोस्त, तेरी जगह से मैं भी गुजरा हुआ हूँ, मेरे कई हजारों स्टूडेंट भी गुजरते हैं, मैं समझता हूँ तेरी बात। बट इसी वजह से आज मैं यहाँ पर तेरे सामने खड़ा हूँ। अगले 7 दिन के अंदर तेरी जिंदगी बदल सकती है। मैं नहीं बदलूंगा, तू बदलेगा। तेरी लाइफ की प्रॉब्लम तुझे डील करनी पड़ेगी। हाँ, आज मैं एक रास्ता दिखाऊंगा, अगले 7 दिन के लिए एक ऐसा रास्ता दिखाऊंगा जो मुश्किल होगा, कठिनाइयां होंगी उसके अंदर, प्रॉब्लम्स आएंगी। अगर इन 7 दिन तूने जो मैं बोल रहा हूं वो कर लिया तो शायद तू बहुत कुछ बड़ा कर लेगा, उस एग्जाम को क्रैक कर जाएगा जो कि तू सपनों में सोचता है आईआईटी में जाऊंगा, एम्स में जाऊंगा, शायद उस एग्जाम को क्रैक कर जाएगा। करना क्या है भैया अगले 7 दिन तक ये बताओ। देख, एक साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है, Motivation is temporary. आज तुम मेरी बात सुनकर मोटिवेट होगे, तुम्हें लगेगा यार अब तो कुछ भी उखाड़ लेंगे, फिर तुम सो जाओगे, कल उठोगे, पढ़ने बैठोगे, मैथ का एक सवाल करोगे, सवाल सॉल्व नहीं हो पाएगा और तुम किताब बंद कर दोगे, फिर से डिमोटिवेटेड हो जाओगे। तो इसलिए मैं Motivation नहीं दे रहा हूं, अगले 7 दिन में आदत लगवा रहा हूं तुम्हें, हैबिट फॉर्म करवा रहा हूं। करना क्या है अगले 7 दिन, ध्यान से सुनना। देखो प्रॉब्लम क्या है ना, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि हम जब भी मोटिवेटेड होते हैं, जब भी हम पढ़ने जाते हैं, तो हम क्या करते हैं ना, हम सबसे टिपिकल सब्जेक्ट को उठाते हैं। हम मोटिवेटेड हो गए, मैंने उठा ली एसएसटी, मैंने एसएसटी उठा ली, एसएसटी पढ़ लूंगा आज तो। अब एसएसटी पढ़ी, समझ आया नहीं और डीमोटिवेशन आ गया। तो एक कॉन्सेप्ट ही खराब है। कॉन्सेप्ट क्या है ध्यान से समझना। इमेजिन करता हूँ एक स्टूडेंट है, इमेजिन करता हूँ एक स्टूडेंट है जो कि 6 घंटे पढ़ना चाहता है डेली। मैं इमेजिन कर रहा हूँ 6 घंटे वो पढ़ना चाहता है, 6 घंटे वो पढ़ना चाहता है और वो पढ़ नहीं पाता, इस वजह से वो कल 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 डेली डेली करता रहता है। अब मैं क्या बोलता हूँ ना, 6 घंटे मत पढ़ो, मुझे आदत लगानी है। आदत लगाने के लिए मुझे आसान काम करने होंगे, इस दिमाग को आदत लगाने के लिए आसान काम करने होंगे। इमेजिन करता हूं अगर तुम 6 घंटे पढ़ने का सोचते हो तो इसका आधा कर दो, आधा कितना होता है, 3 घंटे। तो अब से तुम्हें 3 घंटे पढ़ना है अगले 7 दिन तक। कैसे पढ़ना है मैं समझाता हूँ, टेंशन मत लो। अब देखो अगले 7 दिन तक करना क्या है, मुझे हैबिट फॉर्म करनी है। तो डे 1 में ना मैं बस 3 घंटे पढ़ूंगा। मैं कितने घंटे पढ़ूंगा? मैं 3 घंटे अपना डे 1 में पढ़ूंगा। 3 घंटे पढ़ना तो आसान है।
अगर तुम 6 घंटे पढ़ने का सोचते हो, अगर तुम 2 घंटे पढ़ने का सोचते हो तो केवल 1 घंटे पढ़ो, 1 घंटे पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। 1 घंटा पढ़ना तो आसान है, ठीक है भैया पढ़ लिया। अब अगला दिन जब शुरू होगा, अगला दिन जब शुरू होगा तब तुम्हें अपने दिमाग को ट्रिक करना होगा। ये दिमाग ऐसा है ना जो कि तुम्हें ट्रिक करता है, बट हम इस दिमाग को ट्रिक करेंगे। ट्रिक कैसे करेंगे? अपने दिमाग से बोलेंगे यार 3 घंटा 15 मिनट पढ़ लेते हैं, 15 मिनट ही तो बढ़ा रहे हैं, 15 मिनट से क्या होता है, 1 घंटा 15 मिनट पढ़ लेते हैं, 15 मिनट से क्या ही होता है। तो ठीक है, मैंने 15 मिनट इंक्रीज कर लिया। अब मैंने 3 आवर कर लिया और 15 मिनट्स कर लिया। क्या इसमें किसी को कोई दिक्कत? इतना तो हम आराम से कर लेंगे। और याद रखना, इन अगले 7 दिन में तुम्हें मुश्किल सब्जेक्ट नहीं उठाने, तुम्हें आसान आसान सब्जेक्ट उठाने हैं जिनसे तुम्हें प्यार है। जैसे कि मैथ से बहुत बच्चों को प्यार होता है, साइंस से बहुत बच्चों को प्यार होता है, उनको उठाओ। हमें हैबिट डालनी है, हैबिट आसान काम से की जाती है, याद रखेंगे। अब क्या करा हमने, 3 घंटे 15 मिनट पढ़ा, फिर अगले दिन 3 घंटे और 30 मिनट कर दिया, 3 घंटे 30 मिनट कर दिया, मतलब 15 मिनट और बढ़ा दिया। अब हमारा दिमाग कहेगा कि यार 15 मिनट ही बढ़ा रहे हैं, क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है, इतना तो कर सकता हूं मैं, कर लिया। अब हमारा जो डे 4 होएगा ना, उसमें हमें सेम 3 घंटे 15 मिनट ही पढ़ना है। 3 घंटे 15 मिनट मत बढ़ाओ, टाइम मत बढ़ाओ, टाइम मत बढ़ाओ। अब डे 5 जो होगा हमारा, उसके अंदर वापस से 15 मिनट बढ़ा दो। तो अब क्या करोगे तुम, 3 आवर 45 मिनट्स। क्या ये चीज यहां तक क्लियर है? अब उसके बाद 15 मिनट और बढ़ा दो, तो अब हो गए 4 घंटे, 4 घंटे हो गए। और डे 7 में भी 4 घंटे हो गए। ये मैंने एक एग्जाम्पल लिया एक स्टूडेंट का जिसको 6 घंटे पढ़ना है और उसको आदत नहीं लग पा रही है, वो डिस्ट्रैक्टेड हो रहा है, वो प्रोक्रास्टिनेट करता है, वो बोलता है कल करूंगा, कल करूंगा, कल करूंगा, कल करूंगा, कल कभी नहीं आता मेरे मित्र, आज से करना है, ये सारी चीजें आज से करनी है। अगर तू 3 घंटे का सोचता है तो 1.5 घंटे से शुरू कर और 15 15 15 मिनट बढ़ा इस ऑर्डर में। ये साइंटिफिकली रिसर्च ऑर्डर है, इसमें तू करेगा तो तेरा दिमाग भी अच्छे तरीके से काम करेगा और तू डिस्ट्रैक्टेड भी नहीं होगा। समझ रहे हो इस बात को? ये हमें करना है पढ़ाई के दौरान। और इसके साथ एक काम और करना, हमें हमारे डिस्ट्रैक्शंस को खत्म करना है, हमें हैबिट लगानी है। तो इमेजिन कर, आज के समय पर तू 2 घंटे डिस्ट्रैक्टेड रहता है, 2 घंटे तू इंस्टा रील चलाता है, यूट्यूब शॉर्ट्स चलाता है, दोस्तों के साथ खेलता है, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं एक नंबर ले रहा हूँ, मैं एक नंबर ले रहा हूँ, 2 घंटे तू आज के समय पर खराब करता है। अब तुझे क्या करना है ना, इस 2 घंटे को कम करना है। कम कैसे करेगा भाई? 15 मिनट कम कर लेता हूँ। अगले दिन में यार तू बस 1 घंटे 45 मिनट, 1 our 45 minute खत्म करेगा, मतलब अपने 1 घंटे 45 मिनट गेमिंग को देगा। जब तू अपने दिमाग से ये बोलेगा ना कि आज मुझे 15 मिनट कम देने हैं, तो तेरा दिमाग भी ज्यादा कुछ परेशान नहीं होगा, वो कहेगा ठीक है यार गेम खेलने को तो मिल रहा है, क्या दिक्कत है। बट अगर तू अपने दिमाग को कल से बोलेगा ना, अरे आज से तो इंस्टा रील बंद, आज से तो यूट्यूब शॉर्ट्स बंद, आज से तो फ्री फायर बंद, तो तेरे दिमाग के अंदर डोपामाइन रिलीज होना बंद हो जाएगा और तू पढ़ भी नहीं पाएगा। तो धीरे धीरे हमें खत्म करना है, 1 घंटा 45 मिनट, 1 घंटा 30 मिनट, 1 घंटा 15 मिनट, फिर 1 घंटा, ऐसे धीरे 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 कम करना है। इससे क्या होगा, 7 दिन के अंदर हमें एक हैबिट लग जाएगी और ये हैबिट हमारी लाइफ बदलने के लिए इनफ है। अब इस 7 दिन के चैलेंज को तुम्हें लेना है और यार आज कमेंट तुम्हें करना है कि भैया इस 7 दिन के चैलेंज को मैं ले रहा हूं। अगर तुम सच में ले रहे हो यार, अगर तुम्हें सच में करना है ना यार कुछ यार, अगर वो रिग्रेट से बाहर निकलना है ना जो फ्यूचर में तुम्हें रिग्रेट होने वाला है, तो इस 7 दिन के चैलेंज को लो। आज कमेंट में लिखो यस भैया I will follow this 7 day challenge, और 7 दिन बाद आना इंस्टाग्राम पे। अगर तुम इंस्टाग्राम चलाते हो तो इंस्टाग्राम पे आना, मुझे मैसेज करना भैया 7 दिन का चैलेंज फॉलो कर लिया, या फिर तुम यूट्यूब चलाते हो तो यूट्यूब पे इसी कमेंट के नीचे लिख के जाना भैया 7 दिन का चैलेंज फॉलो करा और मजा आ गया। 7 दिन के अंदर तुम यहां से यहां पहुंच जाओगे। तो इस चीज को हमें फॉलो करना है अगले 7 दिन तक। इस बात को अपने दिमाग में घुसा लो, अगले 7 दिन तक मामा की शादी, बुआ की शादी, चाचा के लड़के की शादी, मुझे फर्क नहीं पड़ता। अगर आज तुम इस चैलेंज को ले रहे हो, अगर आज तुम इस चैनल पे हो और तुम बोल रहे हो प्रशांत भैया आप बोल रहे हो तो इस चैलेंज को मैं लेकर देखता हूं, और अगर तुम ले रहे हो अगले 7 दिन तक लगाना पड़ेगा। मैं ये नहीं बोल रहा बहुत टाइम लगा, मैं तो ये बोल रहा हूँ बस इतना इतना टाइम लगा। हैबिट, अगर ये हैबिट बन गई ना आज मेरे दोस्त, ये डिस्ट्रैक्शंस तेरी जिंदगी से निकल जाएंगे। और आज तो खुद चूज कर यार, तुझे तेरी औकात क्या लगवानी है। ये शब्द होता है ना औकात, ये तुम खुद डिसाइड करो। या तो तू आज कुछ मत करे और कल शायद लोग तुझसे पूछेंगे यार तेरी औकात ही क्या है। और अगर तू आज कुछ उखाड़ ले, लगा देना जी जान, आएगी ना न्यूज़पेपर के अंदर फोटो, आएगी ना रैंक 1 आई है भाई इस लड़के की, इस लड़की की, न्यूज़पेपर में फोटो आएगी, तब बोल देना सबको ये है मेरी औकात, दिखा देना सबको। तो देख डिसीजन तेरा है, मैंने तुझे गाइड कर दिया। Motivation टेम्पररी होता है, मैंने तुझे हैबिट्स बता दी, अब हैबिट तुझे लेनी है मेरे दोस्त यार। मुझे पता है आज की बातें तुझे कहीं ना कहीं चुभ गई होंगी, मैं बहुत जगह पर रूड हुआ था, उस चीज़ के लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ हाथ जोड़ के। बट एक चीज़ मैं तेरे से बोलता हूँ, मैं बस इतना चाह रहा हूँ तू अपनी ज़िंदगी के अंदर कुछ बड़ा उखाड़ दे, और इसलिए वीडियो बनाई है, बड़ा उखाड़ दे, इस चैलेंज को ले अगले 7 दिन तक, और अगले 7 दिन तक करके दिखा, और उन लोगों को गलत प्रूव कर जो ये बोलते थे तू नहीं कर सकता। ऑन this note शुक्रिया एवरीवन, कमेंट ज़रूर करना आज इस वीडियो के कमेंट के नीचे।